अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और अगर आपका टैरो ऑकल्ट में बहुत इंटरेस्ट है, अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें टैरो, ऑकल्ट, इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, यानी कि टैरो सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Pick a Card Reading. आज की Pick a Card Reading का टॉपिक है एक्स या फिर Next. और अभी आपके मन में भी इसी से ही रिलेटेड कंफ्यूजन चल रही है, आप अपने एक्स का वेट करें या फिर आगे बढ़ें, या फिर you know again कहूँगी इसी तरीके की कोई कंफ्यूजन, कोई एक उलझन आपके मन में चल रही है और आप जानना चाहते हैं कि आखिर आपके लिए क्या सही रहेगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है और ये एक टाइमलेस रीडिंग है। तो जब भी, भी इस तरीके की कंफ्यूजन में आप अपने आप को पाएँ, ये रीडिंग आपके सामने आए, तो इस रीडिंग में आपके सवाल का जवाब आपको मिल सकता है, आपकी कंफ्यूजन दूर हो सकती है। और इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए या फिर इसी सवाल के जवाब को जानने के लिए आपको इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना पड़ेगा। पाइल सिलेक्शन के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is आपके नेम का फर्स्ट लेटर। सबसे पहले हम इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए पाइल वन के लिए हमारे पास वाइट एंड Black Candle है, पाइल टू के लिए बेज एंड ब्राउन है, पाइल थ्री के लिए White Candle है। आपने अपनी Love Life को विजुअलाइज करना है, आंखें बंद करके विजुअलाइज करना है और आंखें खोलते ही जो भी पाइल आपको सबसे पहले दिखता है, सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। आपने शेप से, कलर से, किसी चीज़ से बायस नहीं होना है। और अगर आपको इंट्यूटिव मेथड बहुत डिफ़िकल्ट लगता है तो आपके नाम का जो भी फर्स्ट लेटर है उसके हिसाब से भी आप पाइल को चूज़ कर सकते हैं। अगर आपके नाम का first letter A D G J M P S V Y से शुरू होता है तो आपके लिए पाइल वन है। और अगर आपके नाम का first letter B E H K N Q T W Z से शुरू होता है, आपके लिए पाइल टू है। और अगर आपके नाम का first letter C F I L O R U X से शुरू होता है, आपके लिए पाइल थ्री है। I hope कि आपने पाइल सेलेक्ट कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं, देखते हैं आखिर you know आपको क्या करना चाहिए, एक्स का वेट करना चाहिए या फिर एक्स के साथ अपना फ्यूचर आपको देखना चाहिए या फिर आपको आगे बढ़ जाना चाहिए।
और अगर आपने पाइल वन यानी कि Black and White Candle को चूज़ किया है या फिर आपके नाम का first letter A D G J M P S V Y से शुरू होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन कार्ड्स क्या कहते हैं, एक्स या फिर Next, आपको किसको चूज़ करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं बुक एंड यूनियन। बुक का कार्ड कहीं किसी लेवल पे सीक्रेसी की बात करता है, किसी हिडन चीज़ की बात करता है, कहीं you know एक ट्रांसपेरेंसी नहीं होने की बात करता है, या तो आपका आपके एक्स के साथ एक you know hidden सा रिलेशनशिप था। और देखिए ये सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आपने एक सीक्रेट मैरिज उनके साथ करी थी, कुछ के लिए हो सकता है कि सीक्रेटली इस रिलेशनशिप को आप परस्यू कर रहे थे, यानी कि सोसाइटी, रिलीजन या फिर फैमिली या you know बाकी लोगों को इसके बारे में नहीं पता था, चुपचाप इस रिलेशनशिप को आप मेंटेन कर रहे थे। और देखिए चुपचाप मेंटेन करने का मतलब ये है कि कोई ऐसी चीज़ थी जिसकी वजह से छुपाना पड़ा ये रिलेशनशिप। और देखिए इसके लिए भी सब पाइल वन के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप मैरिड हैं या फिर वो मैरिड हैं और इसीलिए शायद बाकी लोगों को नहीं बता सकते। और कुछ के लिए हो सकता है जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सीक्रेटली शादी करी या शादी की बात चल रही थी, या फिर ये भी हो सकता है कि आप दोनों के बीच में एक ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, या तो आप बहुत सीक्रेसी मेंटेन करते थे, अपनी कोई भी पर्सनल बात उनके साथ शेयर नहीं करते थे, या फिर ऐसी एनर्जीज उनकी थी, वो बहुत सीक्रेटिव थे अपनी चीज़ों को लेकर। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक जन ऑलरेडी मैरिड था और दूसरे जन को नहीं पता था। अब देखिए जितने भी परमुटेशंस कॉम्बिनेशंस मेरे माइंड में आए, मैंने आपको बताया कि किस लेवल पे एक सीक्रेसी आप दोनों के बीच में थी या आप दोनों के रिश्ते को लेकर थी। ये जनरल रीडिंग है और सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे और इसके अलावा भी रीजंस रह सकते हैं। ब्रॉडर लेवल के लिए एक सीक्रेटिव सी एनर्जीज आपके रिलेशनशिप में रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि या तो आप या आपके पार्टनर ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे थे दूसरे जन को लेकर या फिर इस रिलेशनशिप को लेकर। और कहीं देखिए जब ये रिलेशनशिप हुआ तो बहुत ही एक ग्रेट फीलिंग थी, ऐसा लग रहा होगा जैसे टॉप ऑफ द वर्ल्ड आप फील कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं साथ ही साथ लोग क्या कहेंगे इसके बारे में भी एक सोच आप दोनों या आप दोनों के मन में चल रही थी। हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा हो कि पता नहीं लोग इस रिलेशनशिप को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लोग पीछे से बातें करेंगे, और इसीलिए किसी चीज़ को सीक्रेट आपने इस रिलेशनशिप से रिलेटेड रखा हुआ था और शायद इसीलिए थोड़ा सा या फिर काफ़ी स्टक भी महसूस कर रहे थे। हो सकता है कुछ डिसीजन, कुछ चॉइसेस लेना चाह रहे थे, नहीं ले पा रहे थे। और कहीं देखिए कुछ टाइम बाद आपने अपने आप को इन स्टक एनर्जीज में से निकालने की कोशिश करी होगी। यहाँ पे गार्डन का कार्ड कहता है आपने और लोगों से कनेक्ट किया, बहुत ज़्यादा आपने हो सकता है इसी स्टक एनर्जीज में से बाहर निकलने के लिए सोशलाइज किया, फिर से कहूँगी लोगों से कनेक्ट किया, इंटरैक्ट किया, बातचीत करी, ज़्यादा लोगों से आप मिले जुले और कहीं किसी लेवल पे हो सकता है आगे भी बढ़ना चाहा हो। लेकिन यहाँ पे वर्थ वेट का कार्ड कहता है जो भी आप कर रहे थे मन ही मन आप पार्टनर का वेट कर रहे थे या फिर चीज़ों के नेक्स्ट लेवल पे जाने का वेट कर रहे थे। और देखिए फिर से कहूँगी वर्थ वेट का कार्ड कहता है कि मन ही मन किसी चीज़ का वेट था। अब यहाँ पे देखिए जैसे कि हमने अभी देखा कि आप दोनों का रिलेशनशिप यानी कि आपका आपके Ex के साथ रिलेशनशिप काफ़ी सीक्रेट था, तो हो सकता है कि लोगों को बताने का वेट कर रहे थे, सही टाइम का वेट कर रहे थे, या फिर you know partner के साथ अगर कुछ अनबन हुई तो उनका वेट कर रहे थे। अब देखिए वेट सबके लिए डिफरेंट रहेगा, ये जनरल रीडिंग है, बट किसी चीज़ का वेट आप करते हुए दिख रहे थे। और अभी करंट सिनेरियो में देखें यहाँ पर स्टार का कार्ड कहता है कि काफ़ी आपको एक Clarity आई है। हो सकता है पीछे आप थोड़े से कंफ्यूज थे या फिर मैंने अभी आपको बताया कि काफ़ी स्टक महसूस कर रहे थे, डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे थे और कहीं you know उसमें से निकलने की कोशिश तो करी लेकिन मन ही मन मैंने अभी कहा आप वेट कर रहे थे। तो अभी फ़िलहाल की अगर हम सिचुएशन देखें तो बहुत एक Clarity आती हुई दिख रही है, आपको बहुत समझ आती हुई दिख रही है। कहते हैं ना प्यार अंधा होता है, लव इज़ ब्लाइंड. तो कितनी बारी हम चीज़ों को नहीं देख पाते हैं, फैक्ट्स को नहीं देख पाते हैं, रियलिटी को नहीं देख पाते हैं, पार्टनर के अगर कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं हम उनको भी नहीं देख पाते हैं, स्पेशली जब हमारे मन में उनके लिए बहुत फीलिंग्स हो रही होती हैं और इसीलिए शायद हम कंफ्यूज भी होते हैं। तो देखिए इसी से ही रिलेटेड हो सकता है Clarity आ रही है या फिर किसी और चीज़ को चीज़ को लेकर भी एक Clarity आती हुई दिख रही है। और देखिए यहाँ पे Clarity आने से रिलेटेड प्रिटेंडिंग एंड रोप के कार्ड्स कहते हैं, शायद आपको समझ में आ रहा है कि जिनके साथ आप रिलेशनशिप में थे वो ऑथेंटिक नहीं थे, वो जेन्युइन नहीं थे, वो फेक कर रहे थे, उनके वादे फेक थे या हैं, उनके प्रोमिसेस फेक थे या हैं, और इसीलिए शायद बहुत हेल्पलेस, बहुत होपलेस आप महसूस कर रहे हैं। रोप का कार्ड कहता है एक you know trapped वाली फीलिंग हो रही है कि कहाँ अटक गए, कहाँ फंस गए, बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, एक you know जकड़न सी आप महसूस कर रहे हैं। और अब हम फ्यूचर के लिए देखें तो देखिए यहाँ पर डिनायल का कार्ड कहता है कि आपको Clarity आ गई है, आपको समझ में भी आ गया है, लेकिन आप शायद इस सच को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। सब कुछ जानते बूझते भी आप एक डिनायल मोड में रहते हुए दिख रहे हैं और उनके साथ हो सकता है कि आप रिलेशनशिप कंप्लीटली ख़त्म ना करें। देखिए अगर आपका रिलेशनशिप ख़त्म हो भी गया है तो हो सकता है कि फ्यूचर में फिर एक फ़िज़िकल इंटीमेसी हो, क्योंकि बेड का कार्ड कहीं फ़िज़िकल इंटीमेसी की बात करता है।
सेक्सुअल इंटीमेसी की बात करता है, डिज़ायर की बात करता है, तो बहुत स्ट्रॉन्ग एक्स के साथ you know relationship में होने की डिज़ायर है, रिलेशनशिप को आगे कंटिन्यू करने की डिज़ायर है। कुछ के लिए हो सकता है कि एक्स के साथ मैरिज करने की डिज़ायर है और कहीं एक फिजिकल इंटीमेसी उनके साथ फ्यूचर में होती हुई दिख रही है। और फिर से कहूँगी यहाँ पे डिनाइल का कार्ड कहता है कि आप सच को नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं कि भाई आपके एक्स कहीं आपके लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं, या फिर हो सकता है वो बहुत एरोगेंट हैं, या you know whatever the reason may be कि वो आपके लिए ठीक नहीं है, वो ऑथेंटिक नहीं है, वो जेन्युइन नहीं है। हमने यहाँ पर देखा प्रिटेंडिंग के कार्ड में, और इसीलिए देखिए बहुत इमोशनली आप लो फील कर रहे हैं या फिर आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं। और यहाँ पर देखिए क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड ये भी कहता है कि इतना ज़्यादा एक इमोशंस, फीलिंग्स आप अपने एक्स के लिए महसूस करें कि आपको ऐसा लग रहा है कि शायद आप निकल ही नहीं सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि मैं 18 साल से इस प्रोफेशन में हूँ, दिन में 3-4 सेशंस करती हूँ और सबके सब या फिर ज़्यादातर लव रिलेशनशिप ही होते हैं। और देखिए जितना मुश्किल हमें लगता है कि लव रिलेशनशिप से बाहर निकलना है, उतना मुश्किल होता नहीं है। लेकिन जब हम रिलेशनशिप में होते हैं हमें लगता है कि शायद इस इंसान के बगैर हमारी ज़िंदगी ही नहीं है, ये इंसान नहीं तो हमारी ज़िंदगी ख़त्म। Trust me, this is absolute lie, ये सच नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ हमें उस टाइम पे लगता है। तो अगर आपको भी अभी ऐसी फीलिंग हो रही है और आप निकलना चाह रहे हैं, नहीं निकल पा रहे हैं, please the first step is कि आप बार-बार अपने आप को ये ना बोलें कि भाई मैं तो इस रिलेशनशिप से निकल ही नहीं सकती, मैं तो अपने पार्टनर के बगैर रह नहीं सकती या रह नहीं सकता, इनके बगैर ज़िंदगी नहीं है। ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अगर आपको हेल्प चाहिए you can come to me, और अगर आपको लगता है आप खुद से कर लेंगे उससे अच्छी कोई बात ही नहीं है। But first step is have faith that it is not that difficult और आप निकल सकते हैं अगर वो इंसान जेन्युइन नहीं है, अगर वो इंसान ऑथेंटिक नहीं है। तो देखिए कहीं नियर फ्यूचर में आप चाह तो रहे हैं छोड़ना लेकिन नहीं छोड़ पा रहे हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें कि आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि हमारा जो you know topic है वो यही है कि एक्स या Next, तो यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपको अपने एक्स को let go कर देना चाहिए और आपको Next की तरफ बढ़ना चाहिए। यहाँ पे देखिए फोर ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो जो फिगर है उन्होंने सभी पेंटिकल्स को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है, तो बहुत आप क्लिंग कर रहे हैं इस कनेक्शन को, आप चाह रहे हैं लेकिन नहीं निकल पा रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी, अभी मैंने आपको कहा, हो सकता है आपको ऐसे लग रहा हो कि ये पॉसिबल नहीं है और ये बिल्कुल भी ट्रुथ नहीं है। आप अगर चाहें, अगर आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखें, पॉजिटिव सेल्फ टॉक रखें, डेफिनेटली आप निकल जाएंगे और कोई ख़ास मुश्किल भी नहीं होगी। और यहाँ पे देखिए शॉर्ट टर्म एंड बुके का, बुके के कार्ड्स कहते हैं कि ये रिलेशनशिप शॉर्ट टर्म के लिए है, शॉर्ट टर्म की एक हैप्पीनेस है। अगर आप इस रिलेशनशिप में रहते हैं तो अब चॉइस आपकी है, आप क्या चाहते हैं। और अभी हमने देखा भी कि पार्टनर के साथ होते हुए भी एक हैप्पीनेस आप नहीं महसूस कर रहे हैं। कभी बहुत आप अच्छा फील करते हैं और कभी उससे भी ज़्यादा आप बुरा फील करते हैं। और ये जो हैप्पीनेस होती है वो बहुत ही शॉर्ट टर्म होती है, बहुत ही टेम्प्रेरी होती है। तो कितनी बारी एक टेम्प्रेरी खुशी के लिए हम लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस को सैक्रिफाइस करते हैं, हम लॉन्ग टर्म खुशी को नहीं देख पाते हैं। तो यस, आपके सवाल का जवाब है कि आप नेक्स्ट की तरफ जाएं और अपने एक्स को let go करें। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो नीचे कमेंट सेक्शन पे मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आपने पाइल टू यानी कि बेज एंड ब्राउन कैंडल को चूज़ किया है, या फिर आपके नाम का first letter B E H K N Q T W Z से शुरू होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल टू की कार्ड्स क्या कहते हैं, एक्स या फिर नेक्स्ट। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है मे बी, और ये कार्ड कहता है कि आपके और आपके एक्स के बीच में काफ़ी टाइम से मे बी वाली सिचुएशन है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस रिलेशनशिप को लेकर श्योर नहीं थे और बहुत ज़्यादा ऑन एंड ऑफ आपका रिलेशनशिप रह रहा था। यहाँ पे किंग ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी कंट्रोलिंग, काफ़ी डोमिनेटिंग थे, अपने हिसाब से चीज़ें करना चाह रहे थे। और फाइनेंसेस का कार्ड कहता है कि मनी, पैसा भी एक इशू, मसला आप दोनों के बीच में था। अब कुछ के लिए देखिए, जैसे मैंने अभी बताया, आप दोनों के बीच में रह रहा था या फिर अपने पर्सनल फ्रंट्स पे रह रहा था, जिसकी वजह से भी अगेन प्रॉब्लम्स हो रही थी इस रिलेशनशिप में आप दोनों के बीच में। एंड ट्रैवल का कार्ड कहता है कि या तो आप दोनों का रिलेशनशिप लॉन्ग डिस्टेंस था या फिर जैसे अभी मैंने आपको बताया ऑन एंड ऑफ था, कभी आप लोग साथ में आ जाते थे, ब्रेकअप हो जाता था, फिर साथ में आ जाते थे। और विप का कार्ड कहता है कि यही चीज़ काफ़ी टाइम से आप दोनों के बीच में चल रही थी या फिर अभी भी हो सकता है चल रही है, जहाँ पर you know breakup करते हैं, आगे बढ़ते हैं और फिर साथ में आ जाते हैं, फिर ब्रेकअप होता है, फिर आगे बढ़ते हैं और कहीं राउंड एंड राउंड एक ही जगह पे ये रिलेशनशिप रह रहा है, नेक्स्ट लेवल पर नहीं जा रहा है। विप का कार्ड एक और चीज़ कहता है कि आप दोनों के बीच में हो सकता है किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही काफ़ी फाइट्स हो रही थी, काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स हो रहे थे पीछे और एक बहुत ही इंटेंस फिजिकल इंटीमेसी या फिर एक सेक्सुअल कनेक्ट भी आप दोनों के बीच में था। और इसीलिए शायद नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है इश्यूज मसले होने के बावजूद भी आप लोग कंटिन्यू कर रहे थे या आप कंटिन्यू कर रहे थे, थक रहे थे और परेशान हो रहे थे, लेकिन गिव अप नहीं कर रहे थे। और अभी हम देखें हाल फिलहाल में क्या हो रहा है, तो यहाँ पे क्रॉस रोड्स का कार्ड कहता है आप खुद को ऐसे इस मकाम में पा रहे हैं जहाँ पे आपको ऐसे लगता है बस अब बहुत हो गया, अब एक डिसीजन लेना है, या तो you know ex के पास वापस जाना है या एक्स के साथ ही सोचना है या फिर आगे Move On कर जाना है और एक्स को छोड़कर Next की तरफ जाना है। और कहीं देखिए इसी से ही रिलेटेड हो सकता है कि आप कुछ रिस्क ले रहे हैं, कुछ चांस ले रहे हैं। डीपर लेवल के लिए हैप्पीनेस का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। यहाँ तो आपको ऐसे लग रहा है कि भाई एक्स के साथ ही खुशी है, एक्स के अलावा किसी और के साथ कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई एक्स हो Next हो, मुझे हैप्पीनेस चाहिए और मैं उसी के साथ ही आगे बढ़ूंगा बढ़ूंगी जहाँ पे मुझे हैप्पीनेस मिलेगी। और कहीं फिर से मैं कहूँगी कि थोड़े से कैजुअल, थोड़े से केयर फ्री आप हो रहे हैं, कुछ रिस्क आप लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक you know cards की तरफ से गाइडेंस ज़रूर दूंगी कि इमेच्योरिटी से आप चीज़ों को ना डील करें, काफ़ी मैच्योरिटी से डील करें, क्योंकि एक बचकाना सा है, एक इमेच्योर एनर्जीज भी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की लग रही है, यानी कि आपकी या फिर आपके एक्स की। आपके चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि ये रीडिंग आपके लिए है। अब देखिए यहाँ पे द सन का कार्ड कहता है कि एक Clarity इसी से ही रिलेटेड आपको आती हुई दिख रही है। नीचे क्लाउड्स हैं और फिर शेडो वर्क का कार्ड है और हो सकता है आपको ये एक अंडरस्टैंडिंग आ रही है फ्यूचर में कि आपको खुद पे वर्क करना है। अगर आपका और आपके एक्स का इश्यूज हो रहे हैं, मसले हो रहे हैं, आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, फाइट्स हो रहे हैं या ऑन एंड ऑफ हो रहा है, उसके लिए आप खुद ही रिस्पॉन्सिबल हैं। Because कई बार ये होता है ना कि इनर चाइल्ड होता है, बचपन में कुछ ऐसा इशू हुआ या फिर हमारी एनर्जीज ऐसी होती हैं कि हम सामने वाले की ऐसी एक बिहेवियर अट्रैक्ट करते हैं। तो देखिए जो भी मेरे माइंड में आया मैंने आपको कहा, लेकिन शेडो वर्क का कार्ड कहता है कि शायद सेल्फ पर काम करने की ज़रूरत है और इस चीज़ की रियलाइजेशन हो रही है। हालांकि देखिए थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं, थोड़ा सा एक Clarity आ भी रही है, लेकिन थोड़ी सी एक उदासी और मायूसी भी रह रही है। अब हम देखें कि आपकी लाइफ में क्या होगा या फिर आपको क्या चूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है आपको एक्स को चूज़ करना चाहिए या फिर एक्स के साथ आपका रिलेशनशिप आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे ट्री का कार्ड भी ग्रोथ और स्टेबिलिटी की बात करता है, कहीं you know long lasting की बात करता है, कहीं पास्ट लाइफ कनेक्शन की भी बात करता है। तो आपके एक्स के साथ कोई तो आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है और कहीं आपको उनके साथ ही अपना फ्यूचर देखना चाहिए या फिर you know ex को आपको एक प्रेफरेंस प्रायोरिटी देनी चाहिए। और अगर आपका ये सवाल है कि आपके एक्स वापस आएंगे नहीं आएंगे, तो यहाँ पे ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है यस, आपके एक्स वापस आएंगे और जब भी वो वापस आएंगे तो एक स्टेबिलिटी लेकर आएंगे, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही क्लियर माइंडसेट के साथ आएंगे, इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के इंटेंशन से आएंगे, एक लॉन्ग टर्म कनेक्शन मेंटेन करने के लिए आएंगे। और यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड कहता है शायद आप दोनों को ही थोड़ा-थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत है, थोड़ा-थोड़ा एडजस्ट करने की ज़रूरत है। तो फिर से कहूँगी आपके सवाल का जवाब है एक्स, और एक्स के साथ आपका रिलेशनशिप होने के बहुत सारे चांसेस हैं, आपका फ्यूचर होने के बहुत सारे चांसेस हैं। लेकिन गाइडेंस फिर से मैं कहूँगी आपके लिए यही है कि आपने थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना है, थोड़ा सा उन्होंने करना है। और यहाँ पे शेडो वर्क का कार्ड कहता है कि अपने ऊपर ज़रूर वर्क करें।
तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने Pile 3 यानी कि White Candle को चूज़ किया है, या फिर आपके नाम का first letter C F I L O R U X से शुरू होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 3 की कार्ड्स क्या कहते हैं, एक्स या फिर Next. और यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है स्टोक, और ये कार्ड कहता है कि पीछे आपकी लाइफ में कोई नया इंसान आया है, कुछ चेंजेस आए हैं, किसी लेवल पे प्रोग्रेस ग्रोथ हुई है, और कहीं पीछे हो सकता है आपने ये डिसाइड किया हो बस बहुत हो गया, अब Move On करना है, और कहीं इसी इंटेंशन के साथ आप आगे बढ़े, और कहीं फिर से कहूँगी किसी नए इंसान के साथ आपने कनेक्ट किया। अब देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपका प्रॉपर एक लव रिलेशनशिप नए इंसान के साथ शुरू हुआ है, बट येस किसी के साथ आप कनेक्ट करें हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि शुरू भी हुआ है, और कहीं देखिए मन में चल रहा हो कि एक्स या फिर Next क्या करना चाहिए, क्या डिसीजन लेना चाहिए। और देखिए यहाँ पर रिग्रेट का कार्ड कहता है एक्स को लेकर कुछ रिग्रेट आपके मन में है, किसी चीज़ का अफसोस आपके मन में है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, ये रिग्रेट, ये अफसोस सबके लिए डिफर करेगा। कुछ Pile 3 के लिए हो सकता है कि आपसे कोई गलती हुई हो एक्स से रिलेटेड और उसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक्स के साथ आपको क्लोजर नहीं मिला, कहीं आपको ऐसे लगा कि चीज़ें बहुत अधूरी सी रह गई, एक सही तरीके से आपका रिलेशनशिप एंड नहीं हुआ, एक सही तरीके से फिर से मैं कहूँगी कि रिलेशनशिप ख़त्म नहीं हुआ, और कहीं इसीलिए एक डीपर लेवल के लिए उनकी सोच, उनका ख्याल, वो एक थॉट आपके मन में रहता है, यानी कि एक्स का। और यहाँ पे मून का कार्ड कहता है शायद आप या आपके पार्टनर यानी कि एक्स इमेज को लेकर बहुत कॉन्शियस थे, लोगों के सामने अपनी एक you know again कहूँगी इमेज को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस थे, और एक्स के साथ आपकी बहुत एक स्ट्रॉन्ग केमिस्ट्री थी, बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन था, बहुत एक ज़बरदस्त अट्रैक्शन थी, और फिर से देखिए आपको क्लोजर नहीं मिला और कहीं you know चीज़ें ठीक नहीं चल रही थी, जो भी मसले थे, जो भी इश्यूज़ थे, आपने डिसाइड किया कि आपको Move On करना चाहिए। और हो सकता है ये Move On करना भी बहुत आसान ना रहा हो, काफ़ी डिफ़िकल्ट रहा हो, काफ़ी सारे इश्यूज़ मसले रहे हों, लेकिन फिर भी आपने डिसाइड किया अगेन आप Move On करें, नया इंसान आपकी लाइफ में आया, लेकिन कहीं बहुत स्लोली आप इस कनेक्शन को आगे लेकर जा रहे हैं। यहाँ पे टेक it slow का कार्ड कहता है कि कहीं मन ही मन आपका मन एक्स में अटका हुआ है, या फिर, फिर से मैं कहूँगी वो क्लोजर नहीं हुआ, कुछ एक अधूरे से बातचीत रह गई, कुछ एक अधूरापन उनके साथ रह गया, और इसीलिए शायद प्रॉपरली आप नहीं Move On कर पा रहे हैं।
अभी देखिए यहाँ पर क्रॉस का कार्ड कहता है हाल फिलहाल एक प्रेशर, एक बर्डन आपके मन में रहता है। ना तो आप पूरी तरीके से नेक्स्ट की तरफ जा पा रहे हैं और ना ही आप एक्स को अपने माइंड से निकाल पा रहे हैं। यहाँ पे किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहता है या तो you know आप लव, इमोशंस, फीलिंग्स अपनी लाइफ में चाहते हैं, इन द सेंस कि आप चाहते हैं कि कोई इंसान आपकी लाइफ में हो जो आपको लव करे या फिर आपकी केयर करे, या फिर ये भी हो सकता है कि आपकी लाइफ में ऐसा इंसान है जो भी नेक्स्ट आपका कनेक्शन बना है, जो भी नया इंसान आया है वो बहुत लविंग केयरिंग है, लेकिन फिर भी एक प्रेशर है मन में, फिर भी एक बर्डन है। क्रॉस का कार्ड कहता है कि आप मन से बहुत खुश नहीं हो पा रहे हैं, मन से you know आप कहीं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। देखिए क्रॉस के कार्ड में भी रिग्रेट लिखा हुआ है, तो किसी लेवल पे एक रिग्रेट, एक अफसोस, एक you know मायूसी रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे फ्रेंडशिप का कार्ड कहता है या तो जो भी नेक्स्ट इंसान आया है उनके साथ आपकी बहुत अच्छी फ्रेंडशिप थी, यानी कि आप दोनों फ्रेंड्स थे और उनके मन में आपके लिए अट्रैक्शन थी, या फिर आपने अभी उनके लिए अट्रैक्शन डेवलप करी, या फिर देखिए जो भी नेक्स्ट है उनके साथ आपको ऐसे लगता है कि बहुत अच्छी दोस्ती है, लेकिन वो फीलिंग्स, इमोशंस आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं। देखिए मैं इतनी सारी चीज़ें आपको इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है। या फिर एक्स के साथ आपकी बहुत एक स्ट्रॉन्ग दोस्ती थी, फ्रेंडशिप थी और आप उसको नहीं भुला पा रहे हैं, तो किसी लेवल पे किसी तरीके से फ्रेंडशिप, दोस्ती भी कनेक्टेड रहती हुई दिख रही है आपके एक्स और नेक्स्ट की स्टोरी में। एंड अब देखिए फ्यूचर में क्या होगा, तो देखिए यहाँ पे शील्ड का कार्ड कहता है कि आप अपने आप को बहुत प्रोटेक्ट करते हुए चल रहे हैं। होता है ना, एक बारी हमने चोट खाई, एक बारी you know हमारे साथ कुछ भी ठीक नहीं हुआ, तो उसका एक इतना असर रहता है कि हम आगे फ्रीली कोई चीज़ कर ही नहीं पाते हैं। हम हमेशा डरे रहते हैं या फिर हम खुद को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, हम अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते हैं। तो कहीं आप अपने आप को प्रोटेक्ट करते हुए बहुत कॉशियस, बहुत कॉन्शियस होके बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे हार्ट ब्रेक का कार्ड कहता है मन ही मन आपका दिल अभी भी टूटा हुआ है, मतलब नेक्स्ट आपकी लाइफ में आ गए हैं लेकिन वो एक हैप्पीनेस, वो एक जॉय आप नहीं महसूस कर रहे हैं। कहीं दिल में एक कसक है, दिल में एक दर्द है, दिल में एक दुख है, दिल में एक पेन है और फिर से कहूँगी रिग्रेट रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो कार्ड्स में रिग्रेट आया है, तो एक अफसोस रहता हुआ दिख रहा है। हो सकता है आपसे कोई गलती हुई हो और आप कहीं उस गलती के लिए माफ़ी ना मांग पाए हों, अपोलोजाइज ना कर पाए हों, या फिर आपके एक्स ने आपको माफ़ नहीं किया और वो एक इतनी चीज़ आपके मन में है कि आपकी लाइफ में नेक्स्ट है लेकिन आप उनके साथ हंड्रेड परसेंट नहीं आगे बढ़ पा रहे हैं। और हो सकता है जो भी नेक्स्ट हैं वो बहुत अच्छे हैं, फिर से कहूँगी बहुत मैच्योर हैं, लविंग हैं, केयरिंग हैं, लेकिन आप नहीं Move On कर पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए स्ट्रेंथ का कार्ड भी कहता है कि एक इनर स्ट्रेंथ रखते हुए आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। मन ही मन बहुत एक गुस्सा है, फ्रस्ट्रेशन है। ये गुस्सा फ्रस्ट्रेशन सब पाइल थ्री के लिए डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को लेकर हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है आपको खुद के ऊपर गुस्सा है, कुछ के लिए हो सकता है एक्स पे गुस्सा है, कुछ के लिए हो सकता है Next पे गुस्सा है, कुछ के लिए हो सकता है सर्कमस्टांसेस सिचुएशन पे गुस्सा है। तो फिर से कहूँगी मन ही मन बहुत एक गुस्सा आ रहा है और आप इस गुस्से को सप्रेस कर रहे हैं, इस गुस्से को कंट्रोल कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं ये नहीं कहूँगी गुस्से को कंट्रोल या सप्रेस कर रहे हैं, आप इसको पॉजिटिवली चैनलाइज करना चाह रहे हैं, बहुत पेशेंस के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत कंपैशनेटली लविंगली चीज़ों को डील कर रहे हैं। अब देखें कि आपको करना क्या चाहिए या क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप कहीं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। आपको देखिए इस कार्ड के हिसाब से Move On कर जाना चाहिए, आगे बढ़ जाना चाहिए। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो इसमें बोट है और बोट कहीं you know एक तरीका है एक जगह से दूसरी जगह जाने का। तो बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि पास्ट को पीछे छोड़ें, एक्स को पीछे छोड़ें और आगे बढ़ें, Move On करें, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कैट लेडी का कार्ड कहता है कि अगर आपने you know आगे नहीं बढ़ा और अभी भी आप उसी रिग्रेट वाली एनर्जीज में रहे, क्योंकि देखिए जिस एनर्जी में आप रहेंगे ना, आप और ज़्यादा वैसी चीज़ें अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर लेंगे, तो फिर आगे चल के आप सिंगल हो सकते हैं और फिर आप और ज़्यादा परेशान हो सकते हैं कि भाई एक्स को तो गवाया ही, एक्स के चक्कर में Next को भी गवा दिया और अब अकेले बैठे हुए हैं। तो प्लीज़ सेल्फ लव प्रैक्टिस करें, क्योंकि सेल्फ लव प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत क्लियरली चीज़ों को देख पाएंगे, समझ पाएंगे, बेटर डिसीजंस, बेटर चॉइसेस ले पाएंगे। The answer for you is please move on, next की तरफ जाएं, लाइफ में आगे बढ़ें, क्योंकि कोई भी चीज़ जब बहुत टाइम तक रुकी रहती है ना, स्टैग्नेंट हो जाती है, तो वो बदबू मारना शुरू कर देती है। और इसी तरीके से देखिए आपकी लाइफ में ब्यूटीफुल चीज़ें हैं, ब्यूटीफुल एनर्जीज़ हैं, और अगर आप उनको अवेल नहीं करेंगे, आप कहीं पुरानी चीज़ों को पकड़ कर बैठे रहेंगे, तो फिर फ्यूचर में आप बहुत परेशान होंगे। So please move on, let go of जो आपको सर्व नहीं कर रहा है, welcome जो आपकी लाइफ में आना चाह रहा है। और यस, इस चीज़ को आप अप्लाई करेंगे तो अपनी लाइफ में ब्यूटीफुल एनर्जीज लेकर आएंगे। तो ये था पाइल थ्री आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।